हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है BPSC History का प्रैक्टिस सेट सत्तावन है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade, GIC और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं history सब्जेक्ट से, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन, जो इकतालीस नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है आपका, सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने अपने, पहला ऑप्शन है अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। बी है पुरोहित वर्ग की सत्ता को नकारा। सी है स्त्रियों को मंदिर जाने को प्रोत्साहित किया। डी है मूर्ति पूजा को प्रोत्साहित किया। तो आंसर आपका ए सही हो जाएगा कि अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। तो सभी भक्ति संतों के मध्य एक समानता विशेषता थी, एक समान विशेषता यह थी कि उन्होंने अपने वाणी जो उन्होंने उपदेश दिया वो उसी भाषा में लिखा जिन जिस भाषा में उनके भक्त समझते थे। अगला इसका व्याख्या देख लीजिए। भक्ति आंदोलन के संतों का आचार बहुत ऊंचा था। उसमें से बहुत ने देश का भ्रमण किया और वे कई प्रकार के लोगों से मिले जिसके विचार भिन्न भिन्न थे। जिनके विचार क्या थे? भिन्न भिन्न थे। उन संतों ने साधारण लोगों की भाषाओं को उन्नत करने में अपना योगदान दिया। उन्होंने हिंदी, पंजाबी, बंगला, तेलुगु, कन्नड़, तमिल इत्यादि भाषाओं की उन्नति में बहुत योगदान दिया। भक्ति आंदोलन के संत अपने उपक्षेत्रीय भाषाओं में करते थे, अप, सॉरी, अपने उपदेश जो है क्षेत्रीय भाषाओं में करते थे ताकि वहाँ के लोग उनसे उनके उपदेश आसानी से सुन और समझ सके। इस कारण क्षेत्रीय भाषाओं का विकास हुआ। आगे चलते हैं। बयालीस नंबर क्वेश्चन आपका है, अच्छा क्वेश्चन है और दो हज़ार में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने निजामुद्दीन औलिया से भेंट करने से इनकार कर दिया? निम्नलिखित में से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया? यह क्वेश्चन है कि निजामुद्दीन औलिया ने किस सुल्तान से भेंट करने से इनकार कर दिया। ऑप्शन ए है अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी है अलाउद्दीन खिलजी, सॉरी जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, सी है आपका गयासुद्दीन तुगलक और डी है मोहम्मद बिन तुगलक। तो बयालीस का आंसर जाएगा बी के साथ, अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया था। ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए।
शेख निजामुद्दीन औलिया ने सात सुल्तानों का राज्य देखा, जो जो कि एक के बाद एक सत्तासीन होते रहे, किंतु वे कभी भी किसी के दरबार में नहीं गए। सुल्तान जलालुद्दीन ने शेख से मिलने का बहुत प्रयास किया। जो सुल्तान जलालुद्दीन था वो शेख से मिलने का मतलब शेख निजामुद्दीन औलिया से मिलने का बहुत प्रयास किया। यहाँ तक कि उसने शेख के प्रिय शिष्य अमीर खुसरो के माध्यम से भी प्रयत्न किया, किंतु जब शेख को ज्ञात हुआ कि सुल्तान आने वाला है तो वह अजोधन चले गए। इस प्रकार औलिया न तो सुल्तान से मिले और न ही इनकार किया। दूसरी तरफ जब अलाउद्दीन ने उनसे मिलने की आज्ञा मानी तो शेख ने उत्तर दिया, मेरे मकान के दरवाज दो दरवाजे हैं, यदि सुल्तान एक के द्वारा आएगा तो मैं दूसरे के द्वारा बाहर चला जाऊंगा। उन्होंने अलाउद्दीन से मिलने से इनकार कर दिया। वे महबूब ए इलाही के नाम से प्रसिद्ध हैं। वे क्या हैं? महबूब ए इलाही के नाम से भी शेख निजामुद्दीन औलिया क्या हैं? प्रसिद्ध हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तिरालीस नंबर, बारह मासा की रचना किसने की थी? बारह मासा की रचना किसने की थी? अमीर खुसरो, इसामी, मोहम्मद मलिक मोहम्मद जायसी, रस खान। तो आंसर हो जाएगा सी इसका, मलिक मोहम्मद जायसी। बारह मासा की जो रचना है वो मलिक मोहम्मद जायसी ने किया है, तो इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए, मलिक मोहम्मद जायसी की अन्य रचनाओं को भी देख लेते हैं। बारह मासा की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने की। बारह मासा की जो रचना है मलिक मोहम्मद जायसी ने की। जायसी की पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम में से पद्मावत का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। तो इस तरह इनकी चार पुस्तकें यहीं पे मिल जाती हैं, चार क्या पांच हो जाएंगी। तो जिसमें है जायसी के पद्मावत है, अखरावट है, आखिरी कलाम है और एक बारह मासा, इस तरह चार हो गए। और पद्मावत जो है, पदावत पदावत जो है हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान रखता है, तो इसको भी नोट कर लीजिएगा। चारों जो चारों लेखन है इसको आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो तीन है ये नहीं, दो नहीं मिलते हैं। जैसे कि पद्मावत और अखरावट तो सभी लोग जानते हैं, लेकिन बारह मासा और आखिरी कलाम है इसको कम लोग जानते हैं। दोनों को मतलब चारों को आप नोट कर लीजिए कि मालिक मलिक मोहम्मद जायसी की ये रचना है, और ये आपको हिंदी में भी काम आ जाएगा और हिस्ट्री में भी। अगला देखते हैं दोस्त, चौवालीस नंबर, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? पानीपत के युद्ध में जो बाबर की जीत का मुख्य कारण बताना है। ऑप्शन ए है उसकी घुड़सवार सेना, ऑप्शन बी है उसकी सैन्य कुशलता, ऑप्शन सी है तुगलका पद प्रथा, ऑप्शन डी है अफगानों की आपसी फूट। तो आंसर आपका बी सही हो जाएगा, उसकी सैन्य कुशलता। तो पानीपत के जो युद्ध हुआ था 1526 में, उसका जो मुख्य कारण था वह क्या था? बाबर की सैन्य कुशलता, जिसके द्वारा वह जीत गया। व्याख्या देख लीजिए आप।
पानीपत की पहली लड़ाई 21 अप्रैल 1526 को बाबर एवं इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ या बीच में हुआ, जिसमें अपनी सैन्य कुशलता के बल पर बाबर ने विजय प्राप्त की। बाबर की सैन्य संख्या लोदी से, लोदी सेना से बहुत कम थी, बहुत कम थी, फिर भी उसकी कुशल सैन्य नीति के चलते विजय श्री ने उसका वर्णन किया, मतलब वो जीत गया, बाबर जीत गया। इब्राहिम लोदी स्वयं एक अनुभव शून्य व्यक्ति था। बाबर लिखता है कि वह अनुभवहीन व्यक्ति था जो अपनी गतिविधियों में बड़ी असावधानी रखता था। वह बिना किसी व्यवस्था के आगे बढ़ता, रुकता तथा बिना किसी दूरदर्शिता के संघर्ष में लीन हो जाता था। बाबर ने जो लिखा है ये किसके बारे में? तो इब्राहिम लोदी के बारे में लिखा है। बाबर द्वारा लिखी गई पुस्तक क्या है? बाबरनामा, इसको भी याद रखिएगा। व्याख्या, अगला क्वेश्चन है, तुझके ए बाबरी किस भाषा में लिखी गई है? तुझके ए बाबरी किस भाषा में लिखी गई है? ऑप्शन ए है फारसी में, ऑप्शन बी है अरबी में, ऑप्शन सी है तुर्की में, ऑप्शन डी है आपका उर्दू में। तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, तुर्की में लिखा गया तुझके ए बाबरी। व्याख्या देख लीजिए आप। मुगल साम्राज्य की आधारशिला रखने वाले अलाउद्दीन सॉरी जलालुद्दीन मोहम्मद बाबर ने अपने जीवन संबंधी घटनाओं को एक ग्रंथ में स्वयं ही लिखा है। इसे तुझके ए बाबरी या बाबरनामा कहते हैं। यह किताब तुर्की भाषा में लिखी गई है, किंतु तुर्की मुगल दरबार की राज्य भाषा नहीं थी, अपितु यह सम्मान फारसी को प्राप्त था। आगे चलते हैं छियालीस नंबर क्वेश्चन, हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? ऑप्शन ए 1532 में, बी ए 1531 में, सी ए 1533 में, डी ए 1536 में। तो आंसर हो जाएगा छियालीस का फ्रेंड्स ए सही हो जाएगा, 1532 में किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अरे इसका व्याख्या देख लेते हैं। हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण 1532 में किया था। हुमायूं ने जो चुनार दुर्ग है जो मिर्जापुर जिला में पड़ता है और यूपी में पड़ता है आपका, ये कहाँ पड़ता है चुनार दुर्ग? तो ये यूपी के मिर्जापुर जिला में, यूपी के मिर्जापुर जिला में, ये मिर्जापुर जो है बनारस से सटा हुआ है, वहीं पे ये पड़ता है, तो ये भी याद रखना है आपको। तो इसको हम आगे चलते हैं। तो हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण 1532 में किया।
इस किले को उसने चार महीने तक घेरे रखा। कितने महीने तक घेरे रखा? चार महीने तक घेरे रखा। जिसके बाद शेख खान ने हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर ली। इसके अतिरिक्त 1531 में उसने कालिंजर पर आक्रमण किया और 1532 पर में जो है रायसीन के महत्वपूर्ण किले जीते। ये सब भी तथ्य आपको याद होने चाहिए। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण करवाया? निम्नलिखित में से किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण करवाया है? ऑप्शन ए है शाह बेगम ने, हाजी बेगम ने, मुमताज महल बेगम ने, नू, नूरू निसा बेगम ने, नूर निसा बेगम ने। तो आंसर जो सैंतालीस का है दोस्तों वो बी सही हो जाएगा, हाजी बेगम ने। तो निम्नलिखित में से किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण करवाया था? तो उनका नाम था हाजी बेगम। हाजी बेगम ने मकबरे का निर्माण करवाया। दीन पनाह, इसमें देखिए हाजी बेगम ने अपने पति हुमायूं के मकबरे का निर्माण दिल्ली दीन पनाह में पंद्रह में करवाया था। इस मकबरे का नक्शा मीरक मिर्जा गियास ईरानी वास्तुकार ने तैयार किया था। तो दीन पनाह जो है उसका निर्माण किसने किया था? तो ईरानी वास्तुकार था जिसका नाम था मीरक मिर्जा गियास। श्वेत संगमरमर से बना यह भारत का प्रथम गुंबद वाला मकबरा है। इस मकबरे के परितः एक बाग की रचना हुई है। आगे देखते हैं 48 नंबर क्वेश्चन और पेपर में बार बार पूछा जाता है। हुमायूं नामा की रचना किसने की? हुमायूं नामा की रचना किसने की? बाबर, गुलबदन बेगम, हुमायूं, जहांगीर। तो आंसर हो जाएगा गुलबदन बेगम। ऑप्शन सी आपका आंसर है, ऊपर नीचे हो गया है, लेकिन गुलबदन बेगम याद रखिएगा। हुमायूं हुमायूं नामा की जो रचना की है गुलबदन बेगम ने किया था, इसको याद रखिएगा। ऑप्शन सी है, सी नीचे रहना चाहिए, ऊपर हो गया है। व्याख्या देख लीजिए। बाबर की शहजादी गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की थी जो फारसी भाषा में है। तो हुमायूं नामा किस भाषा में है? फारसी भाषा में है। बादशाह अकबर ने अकबरनामा के प्रणयन के लिए सामग्री एकत्र करने के उद्देश्य से यह आदेश दिया था कि बाबर तथा हुमायूं के राज्यकाल के विषय में जिसे कुछ स्मरण हो वह उसे लेखबद्ध करके उसकी सेवा में प्रस्तुत भी करे। अतः अनेक लोगों ने इतिहास लिखना प्रारंभ किया। गुलबदन हुमायूं नामा की रच, रचना भी इसी आदेशानुसार हुई थी। मतलब गुलबदन बेगम ने हुमायूं जो नामा की रचना की इसी के आदेशानुसार हुआ था इसका भी निर्माण। उनचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रथम युद्धों में प्रमुख युद्धों की तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करें, युद्ध स्थलों के नीचे अंक अंकित करें। तो ये भी याद रखना है कि कौन कैसे किया है। इसके बाद आपको आंसर करना है कि इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा उनचास का। तो इसका देख रहे हैं आपका आपका फोर सही हो जाएगा, डी सही है, देवरा, चौसा, कन्नौज, सरहिंद आपका डी सही हो जाएगा। अब इसका व्याख्या थोड़ा सा देख लीजिए, आपको मालूम हो जाएगा कौन सा युद्ध कब हुआ था। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का क्रम इस प्रकार है: देवरा, चौसा, कन्नौज एवं सरहिंद। 1531 ईस्वी में उसने गोमती के तट पर स्थित चौराहा, जिसको क्या कहते हैं चौराहा, देवरा नामक स्थान पर अफगान विद्रोहियों को परास्त किया। 26 जून पंद्रह को चौसा के युद्ध में हुमायूं को शेरशाह से पराजित होना पड़ा। इसी युद्ध में निजाम नामक भिक्षती ने हुमायूं की जान बचाई थी। हुमायूं के विरुद्ध चौसा के इस विजय से शेर खां, जिसे शेरशाह सूरी भी कहते हैं, की शक्ति एवं प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई। उसने शेरशाह की पदवी धारण कर अपने नाम का खुतबा पढ़वाया तथा सिक्के पर भी अंकित करवाया। सत्रह, अब सत्रह आ गया, सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस को कन्नौज या बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं को शेरशाह से पराजित होना पड़ा। जो हुमायूं था शेरशाह से पंद्रह सौ चालीस में भी क्या हो गया, पराजित हुआ और विवश होकर एक निर्वासित की भांति इधर उधर भटकना पड़ा। 22 जून 1555 ईस्वी को सरहिंद युद्ध की विजय ने हुमायूं को एक बार पुनः उसका खोआ खोया हुआ राज्य वापस दिला दिया। ये सब तथ्य ही थे, सबको नोट कर लीजिएगा। 50 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने पहले जहरते आला सॉरी हजरते आला, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने पहले हजरते आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान की? ऑप्शन ए है बहलोल लोदी, ऑप्शन बी है सिकंदर लोदी, ऑप्शन सी है शेरशाह सूरी, डी है इब्रा इस्लाम शाह सूरी। तो आंसर हो जाएगा आपका शेरशाह सूरी। तो शेरशाह सूरी ने पहले हजरत आला की और उसके बाद सुल्तान की उपाधि धारण की। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा सा। पंद्रह में बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित करके शेर खां, जिसे हम शेर शाह सूरी कहते हैं, ने हजरत आला की उपाधि धारण की। पंद्रह में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित करके उसने शेर शाह की उपाधि धारण की तथा अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और सिक्का भी चलवाया। तो शेर शाह यहाँ पे है और आगे इसमें क्या पूछा था, शेर शाह ना, तो इसमें उपाधि अपनाई और सुल्तान की, तो यही था आपका आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आपके टोटल दस क्वेश्चन और उनके जो व्याख्या थे वो थे। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों, नमस्कार।